नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Unacademy के प्लेटफॉर्म Unacademy Abhiyaan पर, जहां पर हम सभी एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए भारत का भूगोल पढ़ रहे हैं, indian geography पढ़ रहे हैं। और दोस्तों आपको याद होगा कि भारत के भूगोल में जो हमारा पिछला चैप्टर हमने शुरू किया था उसका नाम था प्रायद्वीपीय पठार, peninsular plateau. और प्रायद्वीपीय पठार में हमने देखा था कि बहुत सारी स्थल आकृतियां हैं peninsular plateau के अंदर, बहुत सारे पर्वत हैं, बहुत सारी पहाड़ियां हैं और बहुत सारे पठार हैं, अर्थात बहुत सारे plateau हैं। यहाँ पर हमने आपको एक बात ये भी बताई थी कि प्रायद्वीपीय पठार को पठारों का पठार कहा जाता है, plateau ऑफ प्लेटूज कहा जाता है। उसका रीजन ये है कि प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत बहुत सारे छोटे-छोटे पठार आते हैं। तो पिछली क्लास में हम प्रायद्वीपीय पठारों के पठारों का अध्ययन कर रहे थे। We were studying the plateaus of peninsular plateau. उसके चार पांच जो पठार बचे हुए थे वो हमें आज की क्लास में खत्म करना है, ठीक है। तो आपको याद होगा दोस्तों, हमने इस तरीके से डिवीजन किया था। तो सबसे पहले मध्य उच्च भूमि, सेंट्रल हाईलैंड, तो इनके बारे में हमने पढ़ लिया था। मेवाड़ का पठार, मालवा का पठार, बुंदेलखंड, रीवा पन्ना, छोटा नागपुर, मेघालय, दंडकारण्य और बघेलखंड। तो इतने टॉपिक हम कंप्लीट कर चुके हैं। हमने काठियावाड़ पठार भी पढ़ लिया था, काठियावाड़ plateau भी पढ़ लिया था। ऑल्दो मैं आपको रिवीजन कराऊंगा इन चीजों का, पर इतने टॉपिक हम पढ़ चुके हैं। अब आज की जो क्लास है उसमें हमें दक्कन के पठार का अध्ययन करना है, दक्कन plateau को स्टडी करना है। और इसे भी चार भागों में बांटा गया है, कर्नाटक का पठार, महाराष्ट्र का पठार। अब महाराष्ट्र के पठार को ही दोस्तों हम दक्कन ट्रैप के नाम से जानते हैं और कर्नाटक के पठार को हम धारवाड़ डिवीजन या धारवाड़ पठार के रूप में भी जानते हैं। तेलंगाना और रायलसीमा का पठार, तेलंगाना और रायलसीमा ये एक साथ मिलकर के आंध्र plateau बनाते हैं। बेसिकली आंध्र प्रदेश में तीन हिस्से बनेंगे कुछ इस तरह से। ये जो हिस्सा है ये कहलाता है कोस्टल आंध्र, सीमांत आंध्र प्रदेश। फिर ये कृष्णा नदी है, ऊपर वाला हिस्सा तेलंगाना plateau कहलाता है और नीचे वाला जो हिस्सा है वो रायलसीमा का plateau कहलाता है। तो आज की क्लास में हमें मेनली इन बातों का अध्ययन करना है। दक्कन के पठार वाली कहानी को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। पर चलिए दो मिनट पहले इन सारे पठारों का मैं आपको रिवीजन करा देता हूं ताकि आपके दिमाग में एक बार फिर से ये चीजें आ जाएं। देखना, ध्यान से देखना एक एक चीज को। तो देखो ये इनकी लोकेशन है। अब सबसे पहले हमने यहाँ अरावली पहाड़ी के बारे में पढ़ा था और हमने देखा था कि साहब ये अरावली की पहाड़ियां हैं, इसके बाद मेवाड़ का पठार है और फिर दोस्तों मालवा का पठार है। अब मेवाड़ के पठार के बारे में हमने यही पढ़ा था कि मेवाड़ का पठार अरावली की पहाड़ी और मालवा के पठार को अलग करता है। The plateau of Mewar divides Aravalli and Malwa plateau. और मेवाड़ के पठार की प्रमुख नदी कौन सी है? तो यहाँ की प्रमुख नदी दोस्तों बसान है। ठीक है, फिर हम मालवा के पठार पर आए थे और मालवा के पठार के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात जो हमने पढ़ी थी कि इसका जो निर्माण है वो फिशर वॉल्केनिक इरप्शन से हुआ है, अर्थात दरारी ज्वालामुखी उद्भेदन से हुआ है, जिसके कारण यहाँ बेसाल्टिक रॉक पाई जाती है दोस्तों। और यही बेसाल्टिक रॉक जब इसका अपरदन होता है, इरोजन होता है, तो ये ब्लैक सॉइल बन जाती है, जो कि कपास की खेती, कॉटन के एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मालवा के पठार में हमने प्रमुख नदियों की बात की थी, तो यहाँ पे चंबल एक प्रमुख नदी है और चंबल के साथ ही जुड़ा हुआ एक तथ्य था कि चंबल बहुत ज्यादा गली इरोजन करती है, अवनली का अपरदन करती है, जिसके कारण यहाँ बीहड़ का निर्माण होता है, जिसके कारण यहाँ रेवाइन का फॉर्मेशन होता है। तो मालवा के पठार से जुड़ी हुई ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। इसके बाद बुंदेलखंड का पठार, तो यहाँ हमने देखा था कि सबसे पुराना पठार है ये और यहाँ पर बहुत प्राचीन नीस की चट्टानें पाई जाती हैं, Archaean age, pre Cambrian age की चट्टानें यहाँ पर पाई जाती हैं। और जब हम चट्टानों के बारे में पढ़ेंगे तो दोबारा से मैं आपको बुंदेलखंड रीजन रिवाइंड कराऊंगा। फिर बघेलखंड का पठार है। अब आगे बढ़ने के बाद छोटा नागपुर का पठार, तो इसे भारत का रूर कहते हैं क्योंकि यहाँ बहुत सारे खनिज पाए जाते हैं। कोयला पाया जाता है, मैंगनीज पाया जाता है, अभ्रक पाया जाता है, लौह अयस्क आयरन ओर पाया जाता है। यहाँ पर बहुत सारी स्टील इंडस्ट्री है, खासतौर पर जमशेदपुर के बारे में हमने पढ़ा था, पीटर्सबर्ग ऑफ इंडिया कहलाता है दोस्तों जमशेदपुर वाला जो क्षेत्र है। यहाँ दामोदर नदी, दामोदर और महानदी की जो घाटी है, तो उस घाटी में कोयला बेल्ट पाया जाता है, कोल पट्टी पाई जाती है। तो ये हमने छोटा नागपुर plateau के बारे में पढ़ा था। यहाँ एक नदी भी है, स्वर्ण रेखा नदी, और स्वर्ण रेखा नदी के ऊपर एक जलप्रपात है जिसका नाम है हुंडरू जलप्रपात, जिसे हुंडरू वाटरफॉल कहते हैं। फिर हमने मेघालय या शिलोंग के पठार की चर्चा की थी। ऑल्दो ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं, तो पहले तो हमें यह समझना होगा कि प्रायद्वीपीय पठार और शिलोंग का पठार एक भ्रंश के द्वारा अलग हुआ है और इसे मालदा गैप कहा जाता है।
इसे मालदा भ्रंश या गारो राजमहल गैप के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो शिलोंग के पठार में यहाँ पर तीन पहाड़ियां हैं, गारो, खासी और जैंतिया। शिलोंग के पठार का जो पूर्वी हिस्सा है, जो ईस्टर्न पार्ट है, इसे कार्बी एबलोंग plateau कहते हैं और ये इसका हिस्सा मेघालय के अलावा असम में भी स्थित है। और फिर यहाँ पर मिकिर पहाड़ियाँ आती हैं और मिकिर पहाड़ियाँ हम जानते हैं कि वो असम का, असम में आती हैं, वो असम में लोकेटेड हैं। अब गारो, खासी, जैंतिया के बारे में हम आपको पढ़ा ही चुके हैं और इस पठार के बारे में भी जितनी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए थी वो पता ही है, कहाँ पर स्थित है, कैसे अलग हुआ, ये सारी बातें आपको याद रखना है। ग्रेनाइट चट्टानें यहाँ पाई जाती हैं। फिर जब हम नीचे की ओर आए तो यहाँ सबसे पहले हमने दंडकारण्य पठार का अध्ययन किया, दंडकारण्य plateau को हमने पढ़ा। तो ये मेनली कहाँ आता है? छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में आता है और इसके भी दो हिस्से हैं, एक है बस्तर का पठार और दूसरा है कालाहांडी का पठार। जो बस्तर का पठार है वो नक्सल प्रभावित क्षेत्र है, वो नक्सल अफेक्टेड रीजन है दोस्तों। यहाँ पर नदी भी निकलती है, इंद्रावती नदी। मुझे बताइए कि उस नदी में एक जलप्रपात बनता है जिसे भारत का नियाग्रा कहा जाता है, नियाग्रा ऑफ इंडिया कहा जाता है। कमेंट करके जरूर बताइए कि वो कौन सा जलप्रपात है। ठीक है, फिर हम इतने टॉपिक हमने डिस्कस कर लिए थे, फिर बाकी छोटे-छोटे टॉपिक हैं वो आपने पढ़ लिए होंगे। अब जो हमारा आज का विषय है वो मैं एक बार आपको बता दूं। आज के विषय में ना हमें इस टॉपिक को कवर करना है, ध्यान देना, इस टॉपिक को कवर करना है। अब इसमें देखो तो ये पूरा जो क्षेत्र है ना दोस्तों, इस पूरे क्षेत्र को कहा जाता है दक्कन का पठार, दक्कन plateau, इस पूरे क्षेत्र को। अब ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, ये जो पार्ट है, ये कहलाता है दक्कन ट्रैप। ये नीचे वाला जो हिस्सा है ये कहलाता है कर्नाटक का पठार, देखिए लिखा हुआ है कर्नाटक plateau. और ये जो पूरा हिस्सा है इसे कहते हैं तेलंगाना का पठार। लेकिन याद रखिए इसके दो विभाजन होते हैं, दक्षिणी हिस्सा तेलंगाना का पठार और सॉरी उत्तरी हिस्सा नदर्न जो एरिया है वो तेलंगाना का plateau कहलाता है और सदर्न अर्थात दक्षिण का जो भाग है वो रायलसीमा का पठार कहलाता है। तो अब हमें इन चार पठारों का अध्ययन करना है, हमें इन चार प्लेटूज के बारे में पढ़ना है। ठीक है, चलिए तो टॉपिक को पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दक्कन के पठार की बेसिक जानकारी दे देता हूं कि आखिर दक्कन plateau क्या है, ताकि चीजें आपको समझ में आ जाएं। तो मैप में आपने देख ही लिया साहब कि दक्कन का पठार क्या है। अब पहले इससे रिलेटेड ना कुछ कंसेप्ट समझ लो। देखो ये मैप है, मैप में आपको दिख रहा है ये सारी चीजें हैं। ठीक है, कर्नाटक, कर्नाटक, ठीक है, दक्कन पूरा हिस्सा है ये, तेलंगाना। अब ध्यान देना कुछ बेसिक बातें। देखो सबसे पहली बात, अगर आप इस पूरे पठार का आकार देखोगे तो ये ट्रायंगुलर शेप में है, ये त्रिभुजाकार है। ध्यान देना इस बात पर भी, जैसे पूरा प्रायद्वीपीय पठार ट्रायंगुलर है, उसी तरह जो दक्कन का पठार है वो भी ट्रायंगुलर है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसके निर्माण से जुड़ी हुई, इसके फॉर्मेशन से जुड़ी हुई। देखो दक्कन के पठार का, डेक्कन plateau का जो अधिकांश हिस्सा है वो दरारी ज्वालामुखी उद्भेदन से बना है, वो फिशर वॉल्केनिक इरप्शन से बना है। और ये हमने आपको बताया था कि जब भी दरारी ज्वालामुखी उद्भेदन होगा, यहां से बेसाल्टिक लावा निकलेगा, जिनसे बेसाल्टिक चट्टानों का निर्माण होगा। और जब बेसाल्टिक चट्टानों में अपरदन होता है तो उससे काली मिट्टी का निर्माण होता है, उससे ब्लैक सॉइल का निर्माण होता है। और ब्लैक सॉइल के बारे में दो तीन बातें याद रखना। पहली बात, इसकी जो जल ग्रहण क्षमता होती है, जो वाटर लॉगिंग कैपेसिटी, वो बहुत ज्यादा होती है। मतलब ये बहुत ज्यादा मात्रा में पानी को सोखती है, जबकि अलूवियल सॉइल इतना ज्यादा पानी अपने अंदर नहीं रख सकती, पर ब्लैक सॉइल की ये विशेषता है कि वो अपने अंदर बहुत सारा पानी रखती है। अब इसके एक और जुड़ा हुआ कंसेप्ट बताता हूं। देखो, अब जब इसमें बहुत सारा पानी आ गया, लेकिन जब बहुत गर्मी होगी ना, इसको ऐसे इमेजिन करो कि ये मिट्टी है साहब, ये पूरी क्या है, ये पूरी की पूरी मिट्टी है। अब जब पानी गिरा तो इसके अंदर पानी आ चुका है, या सिंचाई के द्वारा आपने पानी दिया तो ये पानी अंदर भरा हुआ है। लेकिन जब बहुत ज्यादा गर्मी होगी, जब एक्सट्रीम गर्मी होगी, बहुत बहुत तेज गर्मी होगी, तब ये जो पानी है ना, इसका वाष्पीकरण होगा, इस पूरे वाटर का एवेपोरेशन होगा दोस्तों। क्या होगा? एवेपोरेशन। वाष्पीकरण मतलब पानी ऊपर की ओर आएगा, और जब ये पानी मिट्टी से ऊपर की ओर निकलेगा तो यहाँ पर दरारें पड़ जाती हैं इस मिट्टी में। और कई बार कहा जाता है कि दरारें इतनी बड़ी हो जाती हैं कि एक प्रकार से ये मिट्टी खुद की प्लाऊ कर लेती है, तो इसे सेल्फ प्लाउइंग सॉइल भी कहा जाता है, खुद प्लाऊ करने वाली मिट्टी भी कहा जाता है। और काली मिट्टी क्यों फेमस है? तो काली मिट्टी कपास की खेती के लिए फेमस है, इसीलिए इसे कॉटन सॉइल का नाम भी दिया जाता है। तो ये बात खास तौर पर याद रखिएगा दक्कन के पठार के बारे में। अब अगली बात जो इंपॉर्टेंट है कि ये जो दक्कन का पठार है इसे तीन भागों में बांटा गया है दोस्तों। सबसे पहला भाग है दक्कन ट्रैप, इसी को महाराष्ट्र का पठार कहा जाता है, ये वाला हिस्सा जो आपको दिखाई दे रहा है। दूसरा इसका हिस्सा है कर्नाटक plateau, इसे धारवाड़ plateau भी कहा जाता है, ये दूसरा हिस्सा जो आपको दिखाई दे रहा है।
और तीसरा हिस्सा कहलाता है आंध्र प्रदेश का पठार, आंध्र प्रदेश plateau, जो ये दिखाई दे रहा है। अब ये आंध्र प्रदेश plateau भी दो भागों में बटा हुआ है, एक है तेलंगाना का पठार और दूसरा है दोस्तों रायलसीमा का पठार, रायलसीमा plateau. तो ये कुछ बातें जो हैं वो दक्कन के पठार के बारे में आपको याद रखनी है। देखो बेसिक सवाल ही बनते हैं कि दक्कन के पठार में क्या आता है, दक्कन के पठार का निर्माण कहाँ कैसे हुआ, ये बेसिक बेसिक बातें बनेंगी। अच्छा, कुछ फैक्ट और याद रखिए, एक बार इसको पीपीटी से पढ़ लेते हैं तो और क्लियर हो जाएगा। तो ताप्ती नदी के दक्षिण में त्रिभुजाकार पठार है, ट्रायंगुलर plateau है, ये हमने आपको बता दिया। कहाँ फैला हुआ है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु। मतलब थोड़ा-थोड़ा हिस्सा हर जगह पर देखने के लिए मिलता है, इसीलिए इतने राज्यों में विस्तार है। निर्माण कैसे हुआ है? तो क्रिटेशियस से इओसीन तक के दरारी ज्वालामुखी उद्भेदन से, जिससे बेसाल्टिक चट्टानें बनी, इसका अपरदन हुआ तो काली मिट्टी का निर्माण हुआ। अब इसका वर्गीकरण भी आप याद रखिएगा, इसमें महाराष्ट्र का पठार है, कर्नाटक का पठार है, तेलंगाना का पठार है और रायलसीमा का पठार है। अब एक एक करके हमें इनके बारे में पढ़ना है, एक एक करके हमें इन प्लेटूज की स्टडी करना है। चलिए, तो सबसे पहले हम बात करते हैं महाराष्ट्र के पठार या दक्कन ट्रैप की। तो अब एक बात तो समझ में आ गई ना आपको कि ये पूरा मैप है, एक मिनट, ये पूरा मैप है पूरे दक्कन के पठार का, और इसका ये वाला जो हिस्सा है, ये हिस्सा कहलाता है दक्कन plateau, या इसी को महाराष्ट्र का पठार, महाराष्ट्र plateau कहते हैं। मैप में भी देख लो, देखो ये पूरा हिस्सा है जो दक्कन ट्रैप के नाम से भी जाना जाता है। अब एक सवाल जो मुझे लगता है सभी के दिमाग में आना चाहिए कि सर इसको हम ट्रैप क्यों कहते हैं? सर ये हम पढ़ते आए हैं बचपन से, तो ट्रैप का मतलब क्या है? तो देखो ट्रैप ना geography में एक शब्द है दोस्तों, ये कोई ऐसा नहीं कि उस नाम दे दिया ट्रैप कि वहां जाके आप फंस जा रहे हैं कि ये फंसाने वाला कुछ है, ऐसा कुछ नहीं है। एक्चुअली क्या है कि जब यहाँ पर, जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि यहाँ वॉल्केनो से ये पूरा हिस्सा बना है, ये पूरा हिस्सा ज्वालामुखी से बना है, याद है ना आपको? जब भारत की प्लेट ऊपर की ओर आ रही थी तो वो हॉट स्पॉट पर से गुजरी, जिसके कारण इस पूरे क्षेत्र में ज्वालामुखी हुए, जिस वजह से इस पूरे रीजन में वॉल्केनिक इरप्शन हुए।
अब जब ये ज्वालामुखी आया तो किस प्रकार का ज्वालामुखी था, तो ये भी मैंने आपको बताया था कि सर ये फिशर वॉल्केनिक इरप्शन था, सर ये दरारी ज्वालामुखी उद्भेदन था। सर इसका मतलब तो दो चीजें हमने आपको बताई थी कि एक ज्वालामुखी होता है जो बहुत तेजी से ऊपर की ओर निकलता है और इसमें से अम्लीय प्रकार का लावा निकलता है, एसिडिक लावा निकलता है जो एक पर्वत बना लेता है, क्योंकि ये लावा जल्दी ठंडा होता है। लेकिन कई बार ज्वालामुखी धीरे-धीरे, जैसे दरार से पानी बहता है ना दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा हल्की सी दरार आ जाती है बरसात में तो वहां से पानी बहने लगता है, उसी प्रकार ज्वालामुखी दरार के रूप में बाहर निकलता है। फिर इसमें से क्षार प्रकार का लावा निकलता है और ये धीरे-धीरे ठंडा होता है और दूर तक जाता है। तो यहां पर जब फिशर वॉल्केनिक इरप्शन हुआ तो इससे बेसाल्टिक लावा निकला, क्षारीय लावा निकला, और वो एक जगह ऐसे जम नहीं गया, वो कुछ इस तरीके से जमा, इस तरीके से, इस तरीके से। तो अब ध्यान से देखो तो क्या ये सीढ़ी नुमा आकृति लग रही है आपको? क्या ये आकृति आपको सीढ़ी नुमा या स्टेयर जैसी आकृति लग रही है? तो बस इसी सीढ़ी नुमा आकृति को हमने नाम दे दिया कि ये दक्कन ट्रैप है, क्योंकि यहां लावा के परतदार या सीढ़ी नुमा निक्षेप पाए जाते हैं, क्योंकि यहां पर लावा के स्टेयर टाइप या फिर दोस्तों लेयर्ड डिपोजिशन पाया जाता है, जिस वजह से हम इसे दक्कन ट्रैप कह रहे हैं। अब वही बातें जो हमने आपको पता बता दी थी पहले कि साहब यहाँ पर भी वही होगा जो अभी होता आया है कि काली बेसाल्टिक चट्टानें रहेंगी, काली मिट्टी, कपास की खेती, तो ये बेसिक बातें हैं, ठीक है। नदियां, यहाँ की प्रमुख नदी गोदावरी है, ठीक है, गोदावरी प्रमुख नदी है, और इसके अंतर्गत क्या-क्या आता है? अजंता की पहाड़ियां, सतमाला की पहाड़ियां, बालाघाट और हरिश्चंद्र की पहाड़ियां, महादेव उच्च भूमि, ये सभी इसी का हिस्सा है दोस्तों, ठीक है। अब जब मैं आपको पहाड़ियां पढ़ाऊंगा तो यहाँ हम पढ़ रहे होंगे कि साहब ये विंध्यन रेंज है, सतपुड़ा रेंज है, और यहाँ पर ये अजंता की पहाड़ियां आती हैं। और भी इसके हिस्से हैं, सतमाला की पहाड़ियां, बालाघाट हरिश्चंद्र की पहाड़ियां, ये सब हम इस रीजन में पढ़ेंगे जब इस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। अभी जो आपको याद रखना है दक्कन ट्रैप के बारे में, अब कोई भी आपसे पूछे कि इसे ट्रैप क्यों कहते हैं तो एक सीधा बेसिक आंसर आप दे सकते हो कि देखो यार, यहाँ पर दरारी ज्वालामुखी आया जिस वजह से पतला लावा आया और वो सीढ़ी नुमा रूप में जम गया, ठीक है, या परतदार रूप में जम गया, जिस वजह से इसे ट्रैप कहा जाता है। लिखा भी हुआ है the step like hill forming the landscape on the region, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है कर्नाटक का पठार, कर्नाटक plateau, इसे धारवाड़ का पठार भी कहा जाता है। रीजन देख लीजिए, ये वाला क्षेत्र है पूरा।
ठीक है, कर्नाटक का पठार दिख रहा होगा आपको। ओके, तो दक्कन के पठार का कर्नाटक में स्थित भाग है और कर्नाटक के पठार का जो पश्चिमी भाग है, ये प्रश्न आया हुआ है, याद रखिएगा। ये जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, इस हिस्से को मलनाड कहा जाता है। मलनाड, प्लीज याद रखना, इंपॉर्टेंट है। ओके, यहां पर कृष्णा, तुंगभद्रा, कावेरी, शरावती और वराही नदियां पाई जाती हैं। इसमें से दो नाम याद रखना, एक तो शरावती नदी क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर भारत का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है जोग जलप्रपात, और इसी को महात्मा गांधी वाटरफॉल भी कहा जाता है या इसी को गरसोप्पा वाटरफॉल भी कहा जाता है। यह प्रश्न आता है कि बताइए जोग जलप्रपात कहां पर है, तो कर्नाटक में जो शरावती नदी है उसके ऊपर जोग जलप्रपात स्थित है। दूसरी चीज याद रखना, यहां पर जो दूसरी नदी है वो है वराही नदी, ये भी कर्नाटक में है और वराही नदी के ऊपर जो जलप्रपात है उसका नाम है कुंजीकल। ठीक है, कुंजीकल वाटरफॉल, ये भी याद रखना, ये सवाल आ चुका है, प्लीज याद रखना कि कुंजीकल जलप्रपात, कुंजीकल वाटरफॉल जो है वो वराही नदी के ऊपर स्थित है और ये सभी यहाँ की प्रमुख नदियां हैं। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों दो इंपॉर्टेंट चोटियां पाई जाती हैं। पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट बताता हूं। देखो यहाँ ना कुछ पहाड़ियां हैं और इन सभी पहाड़ियों को मिलाकर के कहा जाता है बाबा बुदान की पहाड़ियां, बाबा बुदान की पहाड़ियां। ठीक है, और इसी पहाड़ी में से एक पहाड़ी का नाम है कुद्रेमुख। ठीक है, एक पहाड़ी का नाम क्या है? कुद्रेमुख। और दोस्तों ये जो कुद्रेमुख पहाड़ी है इसमें ना बहुत अच्छी क्वालिटी का आयरन ओर पाया जाता है, बहुत अच्छे किस्म का लौह अयस्क पाया जाता है और यहां से ये लौह अयस्क निकाल के जापान भेजा जाता है, जापान को एक्सपोर्ट किया जाता है। तो ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि बाबा बुदान की पहाड़ियां कहां पर हैं, तो कर्नाटक पठार वाले रीजन में है और यहीं पर बाबा बुदान की पहाड़ियों में कुद्रेमुख की पहाड़ी है जहां से लौह अयस्क को निकाल के जापान भेजा जाता है। ये चीज आपको याद रखनी है। उसके अलावा एक और पहाड़ी यहाँ पर है, मुलानगिरी की पहाड़ी, जो चोटी, जो कि मुलानगिरी सबसे हाईएस्ट पीक है इस क्षेत्र में। ठीक है, कुद्रेमुख आपको मैंने पढ़ा ही दिया, बाबा बुदान की पहाड़ियों पर है और यहाँ से लौह अयस्क निकाल के जापान को भेजा जाता है। ठीक है, इसी के एक हिस्सा बेंगलुरु का पठार है और एक हिस्सा मैसूर का पठार है। तो जहां पर बेंगलुरु बसा हुआ है वो बेंगलुरु का पठार है और उसके नीचे मैसूर का पठार है। तो दो तीन हिस्से हो गए बेसिकली। जो इसका पश्चिमी हिस्सा है, वेस्टर्न पार्ट है, वो मलनाड हो गया और एक बेंगलुरु का पठार और एक मैसूर का पठार। इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि शरावती नदी पर जोग जलप्रपात, वराही नदी पर कुंचिकल जलप्रपात, ठीक है, कुद्रेमुख, ये सारी चीजें आपको याद रखना है जो बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम तीसरे और आखिरी हिस्से पर आते हैं, आंध्र प्रदेश का पठार, आंध्र प्रदेश plateau. ध्यान देना एक एक टॉपिक पर। ये दोस्तों पूरा ना पहले मैं आपको बना के दिखाता हूं। जैसे मान लेते हैं दो मिनट के लिए कि ये पूरा आंध्र प्रदेश का हिस्सा है। अब इसमें ना तीन डिवीजन है, ठीक है। पहले यहां से, यहां से ये जो हिस्सा है, यहां पर समुद्र है, पता ही होगा आपको, बंगाल की खाड़ी, ठीक है। ये हिस्सा कहलाता है सीमांत आंध्र, या इंग्लिश में इसे कोस्टल आंध्र प्रदेश कहा जाता है। ये जो पूरा हिस्सा है ये तेलंगाना का हिस्सा है, ठीक है, तेलंगाना का हिस्सा है। लेकिन यहां पर एक नदी है और उस नदी का नाम है कृष्णा नदी, कृष्णा नदी। और कृष्णा नदी इस पठार को दो भागों में बांटती है। उत्तरी हिस्सा तेलंगाना का पठार कहलाता है, तेलंगाना plateau कहलाता है। ये बहुत उपजाऊ है, बहुत फर्टाइल रीजन है। और नीचे वाला जो हिस्सा है वो रायलसीमा का पठार या रायलसीमा plateau कहलाता है। यहाँ पर बहुत सारी पहाड़ियां हैं, ठीक है। तो ये बस आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश के पठार के बारे में। देखो यहां से ना एक ही प्रश्न आता है जनरली कि ये बताइए कि कौन सी नदी आंध्र प्रदेश के पठार को दो भागों में बांटती है या तेलंगाना पठार को दो भागों में बांटती है, तो वो कृष्णा नदी है। ऊपर का हिस्सा तेलंगाना पठार कहलाएगा और नीचे वाला हिस्सा रायलसीमा। ये देखो ये मैप में है, डिवीजन है, हालांकि ये geography के हिसाब से नहीं है, ठीक है। तो ध्यान दो, ये आंध्र प्रदेश का रीजन है तो ये कोस्टल रीजन हो गया, ये ऊपर का हिस्सा तेलंगाना वाला हिस्सा हो गया, ये रायलसीमा का हिस्सा हो गया। तो ये ना शब्द कई बार चर्चा में रहता है। और रायसेना और रायलसीमा दोनों में कंफ्यूज मत होना। रायसेना की पहाड़ियां वो दिल्ली में है और ये रायलसीमा वाला रीजन है जो कि आंध्र प्रदेश में आता है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हमारा एक और टॉपिक समाप्त होता है, प्रायद्वीपीय पठार वाला टॉपिक में जो हमें पठार पढ़ने थे वो हमने पढ़ लिए। अब क्या बचा हुआ है सर? तो अब हमारा दूसरा जो टॉपिक है वो इसमें बचा हुआ है प्रमुख पर्वत, मेजर माउंटेन। और मेजर माउंटेन में अब हमें इनकी चर्चा करनी है। तो एक क्लास में अरावली, विंध्याचल, सतपुड़ा, गिर और इनकी चर्चा करेंगे और दो अलग-अलग क्लासेस लेकर के एक में वेस्टर्न घाट और एक में ईस्टर्न घाट की चर्चा करेंगे। और इस तरीके से हमारा दूसरा अध्याय भी खत्म हो जाएगा, भारत का भौतिक विभाजन, फिजियोग्राफिक डिवीजन ऑफ इंडिया। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं दोस्तों कि 15 तारीख से मेरा नया कोर्स मध्यकालीन भारतीय इतिहास का कोर्स शुरू हो रहा है और अभी Unacademy पर ये 20% का ऑफ चल रहा है, इसका फायदा आप जरूर उठाइए। मेरा कोड इस्तेमाल कीजिए SGLIVE और आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। MPPB select मत कीजिएगा, ये गलत लिखा आ रहा है, आपको MPPSC select करना है, ठीक है। तो MPPB मत सेलेक्ट कीजिएगा। ये देखिए MPPSC iconic Subscription भी है, प्लस Subscription भी है, 14,849 में 2 साल का Subscription आपको मिलेगा, डिस्काउंट है, प्लीज इसका फायदा उठाइए और मेरा कोड SGLIVE जरूर इस्तेमाल कीजिए। Thank you so much दोस्तों, अपना ख्याल रखिए, आपसे फिर मुलाकात होगी।